हेलो दोस्तों, आज का ब्लॉग में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हम लोग लाल चींटी पकड़ने आए हैं तीन जन।
अभी हम वहाँ पे आए हैं तीन जन।
ये रहे ब्लैक शर्ट जो पहने हुए हैं, इनका नाम है तरास भाई।
आ, क्या कहते हैं? लाल चीटी।
और यहाँ पे जो ये ग्रे कलर का टी शर्ट पहने हुए हैं, ये भाई का नाम है संजीव भाई।
हम्म लड्डू में बै
तो हम ढूँढने में लगे हुए हैं कहाँ कहाँ पे वो रेड चींटी का घर बनाया हुआ है, उसे हम तोड़ के लेने वाले हैं।
अड़ी बै बै अड़ी बै बै ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟ
ये रेड चींटी पत्ते के अंदर घर बना के रहते हैं और बाकी चींटी तो वो मिट्टी के अंदर रहते हैं, कुछ कुछ लकड़ी के अंदर भी रहते हैं।
ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱲᱤ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ
वो रहा उनका घर जो बड़ा सा दिख रहा है।
ᱦᱩᱸ ᱱᱚᱥᱴᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ
हम सोच रहे हैं कि उसको नहीं तोड़ेंगे, इसलिए नहीं तोड़ेंगे,
ᱦᱩᱸ ᱦᱩᱸ
वहाँ पे तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए।
ᱦᱩᱸ᱾
यहाँ से थोड़ा वीडियो को मैंने स्लो कर दिया। ओ भाई तरास भाई के एक्सप्रेशन तो देखो, वाह, पता नहीं क्या सोच रहे होंगे। ये सोच रही है, क्या सोच रहे हैं मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। शायद आपको समझ समझ में आ रहा है तो बता दीजिए, नहीं कहीं देख रही है वो भाई। और संजीव भाई यानी कि उन्होंने तोड़ के लाए हैं पत वो डालिया जहाँ पे वो चिटिए का घर था। उनको अभी जो भाई ने पत्ता पकड़ के रखा है उसके अंदर निकल के रखेंगे और फिर उसको बांध के रखेंगे, कहीं वो भाग ना जाए। ये देखिए संजीव भाई ने हाथ में पकड़े हुए हैं कुछ, थोड़ा सही है, ज़्यादा नहीं होंगे, ज़्यादा होते तो हाथ में नहीं आते। वाह कितना टाइट पकड़ के रखा है संजीव भाई ने। ये देखिए उनके हाथ से एक दो निकल रही है, यहाँ पे दिख रही है। उन्होंने दोनों हाथ से उनको पकड़ के रख रही है। एक को तो गिरा दिया। ये लाल चींटी जब काटते हैं ना तो खुजली बहुत होता है, जलन भी बहुत होता है। वाह दिखाओ दिखाओ भाई दिखाओ, कितना चींटी सब लोगों ने पकड़ा हुए है।
मैंने सुना था कि जब कोरोना वायरस से पूरी दुनिया डरी हुई थी तो उस वक्त कुछ लोगों ने इसका उपाय निकला कि कोरोना वायरस के लिए तो कोई वैक्सीन नहीं आई है तो ये रेड चींटी बहुत अच्छी तरह काम करते हैं, ऐसा लोगों का कहना है। हमको तो भाई नहीं मालूम, मैं तो एक्चुअल खाता नहीं हूँ, बचपन में खाता था, अब तो छोड़ दिया। वाह, इतनी ऐसी चलेगा भाई, थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा खा जाएगी। मेरे गला भी थोड़ा बैठ गया है। मुझे भी लगता है कल आ, यही चीटी लेना पड़ेगा। ये वीडियो एक्चुअल काफ़ी दिन पहले शूट हुआ था, यानी कि दिसंबर के महीने में। अभी आज मैं वॉइस डबिंग कर रहा हूँ जनवरी बारह तारीख को। अभी सोने का वक्त है, मैंने सोचा कि इसको डब करके कल तक तो इसको पोस्ट कर दूँगा। आप दे, आप देख पा रहे हो ज़्यादा नहीं है इसके अंदर वो चींटियाँ, काफ़ी कम है।
अंदर रहते हैं और कुछ हैं जो पत्ते के अंदर घर बना के रहते हैं।
अभी हम दूसरी ओर आ गए। ये देखो संजीव भाई ने किस तरह उनका रेड चींटी का घर पर हमला कर दिया।
हमने उनको
लोग कहते हैं ना चींटी की तरह मसल दूँगा, ये भाई ने पकड़ लिया।
उनका घर पर हमला कर दिया संजीव भाई ने।
अभी ये इसको मसलगा, थोड़ा वो मर जाएंगे और कुछ तो घायल हो जाएंगे।
अरे वाह, एक भी छोटा नहीं। लगता है सालों का एक्सपीरियंस है।
संजीव भाई काफ़ी खुश है, मुस्कुरा रही है।
भाई बता नहीं रहा है कुछ। हम्म?
वाह, एक तो टेस्ट कर लिया और भाई से पूछते कि कैसा है।
यार इसका स्वाद थोड़ा बताओ कैसा है?
ये देखो मुंडी हिला रहे हैं, बोल रहे कि अच्छे हैं।
कैसा स्वाद है? <laughs> खाली मुंडी ही लेने वाला स्वाद है। थोड़ा बताओ बताओ कि खट्टा खट्टा लग रहा है।
अभी फिर वो ढूंढ रही है कहाँ कहाँ पर है वो रहे। अच्छा,
हाँ हाँ मेना को मेना को राबांग ते बोलो बाय कना राबांग दिन बाको
इसको भी तोड़ेगा ये भाई। अभी संजीव भाई दूसरी वाले ने देख लिया, इसका अंदर भी शायद है या नहीं है।
उडुक हुई को ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ
आगे और एक दिख रहा है, तो इसको भी ये भाई तोड़ेगा, ये नहीं छोड़ेगा।
ᱪᱮᱫ ᱦᱟᱱᱠᱩ उडुक ना हे भाई हे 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 हे।
ये लोग आ, सिटी में रहते हैं और जब पहली बार शायद ये जंगल घूमने आए हैं।
नहीं उस
हमारा घर तक जंगल के पास है, पहाड़ के पास, तो इसीलिए शायद।
भाई पकड़ते पकड़ते खाने में लगे हैं।
अरे फिर से संजीव भाई ने चाख लिया, लगता है ये पकड़ते पकड़ते खाते रहेंगे और हम दोनों खाली देखते रहेंगे। तारास भाई तो रेड चिड़िया का मज़ा नहीं लिया, उनको भी खिलाएंगे।
এখানে আছে দাদা এখানে। हम्म। वो रहा दो। और एक एक तो यहाँ।
आगे को यहाँ पे एक दिख रहा है, ये रहा उन रेड चिटी का घर, बड़ा सा ये थोड़ा है।
ये रहे तरस भाई। संजीव भाई ने काफ़ी मज़ा ले रहे हैं पकड़ते पकड़ते।
बेरे
और तरस भाई बहुत उदास है।
अच्छा अच्छा।
एक्चुअल ये सुबह नौ, साढ़े नौ बजे का टाइम पे हमने शूट किया था ये वीडियो।
भाई तोड़ रहा है और में लगे हुए हैं। जुगाड़ तो अच्छा है।
तो उस वक्त तो नाश्ता कुछ खाए थे नहीं, इसीलिए शायद उदास लग रहे हैं।
हम्म हम्म।
वाह, तरस भाई का जुगाड़ अच्छा है।
माने एटलो भूख लगी छे।
अभी संजीव भाई वहाँ पे जा रहे हैं।
मारो मुँह थी। मिद जखा साब को ने साब तो डर कर पूरा मेरा
अब ये रहा संजीव भाई, अभी ऊपर दो छोटा छोटा पत्ते में वो चिटिया घर बना है हुए हैं।
ये लो। हपा हपा उनका दालम सनम फरचाली।
अभी इनको ये तोड़ने वाला है, देखते हैं।
ये लो हमारा गमछा। भाई को हमारा गमछा दे दिया।
ये मेरे को गमछा देना पड़ा क्योंकि नहीं तो ये भाग जाएंगे, इसलिए मेरे को गमछा देना पड़ा ताकि वो भाग ना पाए, गमछा से पकड़ लेंगे।
गमछा पकड़ के लाएँगे। देख के कांटे में लगेगा। चेद बाम दाड़ेयाको गमछा गमछा इये में।
देखते हैं क्या करते हैं संजीव भाई।
माखान मिटी काम डर के
अब मैं भी थोड़ा संजीव भाई को हेल्प कर रहा हूँ और मोबाइल तरस भाई ने पकड़ा हुए हैं।
मा गोड़ दिकम
ये संजीव भाई ने डालियाँ तोड़कर लाए हैं।
फिर पे को होय।
अभी वहाँ पे जितना खोजना था तो खोज लिया, मैं थोड़ा आगे आ गया हूँ और ये भाई दोनों पीछे आ रहे हैं, काफ़ी खुश हैं।
बाजार ताहन रहो बाजार रे पढ़ा बुद्धि दारा बिन से बांग दाड़ान पे चला से बांग आले हूँ जुदी बाबा चाकरी तहन के बाजार करे कर तहन को चलावा तहन कथा ओंडे खन गे
तरस भाई का मुंह से लिटिल लिटिल स्माइल निकल रही है। संजीव भाई
कान तहन नौकरी छूट गई खातिरदारी खत्म हो गई
काफ़ी जोश में है। ये देखिए गमछा में किस तरह पकड़ बांध के लेने वाला है और जो इसमें से एक दो निकल रही हैं तो मुंह में अभी ये भाई दोनों बहुत मुश्किल से वहाँ से निकल के आ रहे हैं।
अब आया ऊँट के नीचे पहाड़। <laughs> पहाड़। एंडेना हाव सिबिल दो बुझागा हाँ
अभी यहाँ पे तरस भाई खड़े हैं, काफ़ी खुश लग रहे हैं ना अब।
वीडियो चालू कन गया कंटिन्यू। नौका ले जमेद को जजो सलाग सिपी काते जमेद को मिद बांचाव गे तहन डंडर बाय रखा दिnya उला किन इन खन जेन उला के गज उतर की ओना ओना किया
उस वक्त उदास सा लग रहा था, अभी देखिए कितना स्माइल निकल रही है। थोड़ा बहुत रेड चिटी भाई ने पकड़ रखा है ना, इसीलिए।
ओना ओना चेद लेका मेद तो ओना पटम बाम नेल ओना पटम रे बनुक को बनुक को परे उडुक हुई को कोनो हैं मेना कोया हनी पर मिटी उडुक कना हनी
तो संजीव भाई ने अभी तोड़ने के लिए सोच रही है। वो कह रहा है कि यहाँ पे नहीं है, लेकिन उस पत्ते के अंदर चींटियाँ हैं।
उनी दा को हीरो तक मेना हप्पे से कौन आया? देख लेता हूँ।
अभी ये तोड़ेगा, देखते हैं।
उडुक पेरेज हुईना को राबांग दिन बाको उडुक होदोआ
ये इन्होंने कब हमला कर दिया उन पर और ये पकड़ लिया।
हाव को उडुकोआ ताला ढोमा मिमिद बल्टी उनका मिमिदटांग पटम रे को उडुकोआ आदो सेदाय उनका हाव को ताहें कना। जम ले जम केद को जम ले जम केद को आले टोला रेन डेली को चला हाव कोटा।
और तारास भाई ने तो जुगाड़ में लगे हुए हैं।
ᱵᱚᱝᱥᱚ ᱵᱚᱝᱥᱚ ᱠᱚ ᱵᱩᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ।
वाह संजीव भाई जहाँ जहाँ पर भी पकड़ता है वो खाने में लगे रहता है। वाह संजीव भाई किस तरह दिख रही है। अब तारा भाई भी कुछ सोच रहे होंगे, वो चिट्टी को देखकर लगता है उनका मुंह में भी पानी आ रहा है, हमें तो यही लगता है। देखते हैं तारास भाई क्या करें। मैंने थोड़ा वीडियो को स्लो कर दिया इसलिए ताकि सबको पता चले। अरे वाह तारास भाई भी यही सोच रहे थे, अरे इतनी सी चींटी के लिए उतना बड़ा मुंह खोलने का क्या ज़रूरत है भाई। <laughs> तारास भाई इस तरह और अपना चेहरा नहीं दिखा रहा है। संजीव भाई ने तो पकड़ पकड़ के वो खड़े हैं, वो दिख रहे हैं कहाँ कहाँ पे मेरे को वो लाल चींटी ने काटा है। तारास भी और क्या देख रहे हैं, देखते हैं। वीडियो तो मैंने स्लो कर रखा हूँ। अरे वाह संजीव भाई और एक मुंह में डाल दिया। लगता है तारस भाई का और भी खाने का मन है या टेस्ट नहीं आया पता नहीं क्यों उदास उदास लग रहा है, अभी चुपचाप खड़े हैं। अरे वाह संजीव भाई का आँख में आंसू आ गया शायद खुशी के, ना कि गम के। नहीं तारस भाई थोड़ा थोड़ा मुस्कुरा रही है, वो और भी खाना चाहते हैं शायद, क्योंकि मैंने वीडियो शूट कर रहा हूँ ना, कुछ भी बोलता रहता हूँ तो इसलिए थोड़ा शर्माता होंगे। <coughs> शर्मिला भाई सबसे संजीव भाई है, तारस भाई तो इतना शर्माता नहीं है। तारस भाई अपना चेहरा दिखा रही है, कुछ हंस भी रही है। मैंने तो वीडियो स्लो कर दिया। क्या क्या बात हुई वो तो मुझे याद नहीं है।
चलो हंस के थोड़ा टाइम भी पास हो गया, क्योंकि घर पे नाश्ता तैयार नहीं था तो हम लोग यहाँ पे चले आए कुछ चींटी पकड़ने के लिए। एक्चुअली संजीव भाई का ये प्लान था और मेरा प्लान था कि मैं वीडियो बनाऊंगा ताकि हमेशा के लिए याद रहे, ये पल को हम कभी भूल ना पाएँ। आज है तारीख दिसंबर उनतीस का यह ब्लॉग है। तो इस ब्लॉग में यहीं पे रुकता हूँ। चलिए बाय।
पुंगी देना कथा नहीं छुड़ुप को। शूटिंग हो चाबा इदीना ठंडा हो चाबा इदीन तिना।
नोडे रहो टाइम स्पेंड कना इनगे कथा दो बुझाओ।
बिल्कुल।
बाखान ओड़ाग सुर सुर उयहर।
ये ब्लॉग कितना दूर गया? चौदह।